Hi guys welcome to BE BANKER स्वागत है आपका आज की क्लास मैच की वीडियो में। मैं हूं Preeti Mam और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई ज़बरदस्त सी वीडियो। सो, क्या होने वाली है आज की क्लास, तो चलिए देख लेते हैं। तो आज की क्लास होने वाली है daily use words के ऊपर। जी हाँ, डेली यूज वोकेबलरी कह लीजिए, daily use words कह लीजिए, बात तो एक ही है भाई। जिनको, जिन शब्दों को रोजाना इस्तेमाल करें वो होते हैं daily use words. तो चलिए शुरू करें आज की वीडियो। सारे के सारे words इंपॉर्टेंट है, सुबह से लेकर के शाम तक इस्तेमाल होते हैं। तो कैसे इस्तेमाल करेंगे, मीनिंग क्या होगा और उच्चारण कैसे करेंगे, ये सारी चीजें बताऊंगी आज की क्लास में। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई नई अंग्रेजी की क्लास आए सबसे पहले भाई आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए। हमारी बुक्स, हमारी ये बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, साथ ही साथ ये वाली क्लास और उसके ऐसी ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें आज की क्लास हमारी। तो सबसे पहला जो शब्द है वो है एंजाइटी। सबसे पहला शब्द क्या है? एंजाइटी। इस शब्द को पढ़ते हैं एंजाइटी। कई लोग एनजाइटी भी पढ़ते हैं बट वो गलत है, इसको एंजाइटी ही पढ़ते हैं। अब एंजाइटी का मतलब क्या होता है? एंजाइटी का मतलब होता है चिंता, व्यग्रता या फिक्र। जब आप किसी चीज़ को लेकर के चिंतित हैं तो आप एंजाइ-, आपको एंजाइटी हो रही है। आप किसी चीज़ को लेकर व्यग्रता आप में आ रही है तो आपको एंजाइटी हो रही है। क्लियर है? तो एंजाइटी का मतलब होता है चिंता, व्यग्रता या फिक्र। इस्तेमाल देखिए सेंटेंस में, His voice was full of anxiety. उनकी आवाज़ चिंता से भरी थी। His voice was full of anxiety. उनकी आवाज़ चिंता से भरी थी। क्लियर है? चलिए बढ़ें आगे। सिंसियर। सिंसियर का मतलब क्या होता है? सिंसियर का मतलब होता है ईमानदार और सच्चा या सच्चा। सिंसियर मतलब जो अपने काम को, काम के प्रति ईमानदार है, जो आप अपने काम के प्रति सच्चा है, उसे हम लोग सिंसियर बुलाते हैं। इस्तेमाल देखिए, Our company needs a sincere employee. हमारी कंपनी को एक ईमानदार कर्मचारी की ज़रूरत है। Our company needs a sincere employee. हमारी कंपनी को एक ईमानदार कर्मचारी की ज़रूरत है। क्लियर है? चलिए बढ़े आगे। कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है प्रशंसा या तारीफ। कॉम्प्लीमेंट का क्या मतलब होता है? प्रशंसा या तारीफ। जब आप किसी की तारीफ कर रहे हैं मतलब है कि आप उन्हें कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, कॉम्प्लीमेंट दे रहे हैं उन्हें। चलिए इस्तेमाल देखें। We should always compliment others. हमें हमेशा दूसरों की तारीफ करनी चाहिए। हमें हमेशा दूसरों की तारीफ करनी चाहिए। We should always compliment others. Clear है? चलिए बढ़े आगे। वाया। वाया का मतलब क्या होता है? वाया का मतलब होता है के जरिए या के माध्यम से। वाया का क्या मतलब होता है? के जरिए या के माध्यम से। इस्तेमाल देखिए। The news reached via the newspaper. खबर अखबार के माध्यम से खबर पहुंची या खबर अखबार के माध्यम से पहुंची, एक ही बात है। The news reached via the newspaper, अखबार के माध्यम से खबर पहुंची। क्लियर है? चलिए बढ़े आगे। परसेप्शन, इसको पढ़ते हैं क्या? परसेप्शन मतलब अनुभूति या धारणा। परसेप्शन मतलब अनुभूति या धारणा। इस्तेमाल देखिए। In my perception you should go there. मेरी धारणा में आपको वहां जाना चाहिए। In my perception you should go there. मेरी धारणा में आपको वहां जाना चाहिए। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। परफेक्शन यानी कि उत्तमता या परिपूर्णता। क्या है मतलब? उत्तमता या परिपूर्णता। इसकी अंग्रेजी क्या होती है? परफेक्शन। क्या होती है अंग्रेजी? परफेक्शन। इस्तेमाल देखिए। Our parents expect perfection from us. हमारे माता पिता हमसे उत्तमता की अपेक्षा करते हैं। मतलब माता पिता चाहते हैं ना हम लोग एकदम परफेक्ट हो, हम लोग सबसे बेस्ट हो, सारे बाकी सारे लोगों से हम लोग बेस्ट हो, मतलब परफेक्ट हो हम लोग, बिल्कुल परफेक्शन हो हमारे हर काम में, हमारे पढ़ाई में, हमारे रिजल्ट में। सो उसी शब्द का अर्थ है परफेक्शन यानी कि उत्तमता। Our parents expect perfection from us. हमारे माता पिता हमसे उत्तमता की अपेक्षा करते हैं। चलिए बढ़े आगे। शिर्क, इसको पढ़ते हैं शिर्क, मतलब टालना या बचना। मतलब किसी भी चीज को, कोई भी काम अगर आपको बोला गया है तो उसको टालना या उस काम को करने से बचना, इसके लिए शब्द है शिर्क। इस्तेमाल देखिए। You can't shirk like this, you will have to do it. आप इस तरह से टाल नहीं सकते हैं, आपको यह करना होगा। You can't shirk like this, you will have to do it. आप इस तरह से टाल नहीं सकते हैं, आपको यह करना होगा। क्लियर है? चलिए बढ़े आगे। अगला है लाई। लाई का दो मतलब होता है, एक झूठ, दूसरा लेटना। जी हाँ, दोनों ही जगहों पे आप लाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे करेंगे चलिए देखें, दोनों इस्तेमाल देखेंगे। Don't lie to me, मुझसे झूठ मत बोलो। Don't lie to me, मुझसे झूठ मत बोलो। Lie down and take rest, late जाओ और आराम करो। Lie down and take rest, late जाओ और आराम करो। क्लियर है?
चलिए बढ़ते हैं आगे। मर्सी, मर्सी, इसको पहली बात तो ये समझ लीजिए, इसको मर्सी पढ़ते हैं, ठीक है। और इसका मतलब होता है दया। मर्सी का मतलब क्या होता है? दया। इस्तेमाल देखिए, हैव मर्सी ऑन अदर्स, दूसरों पर दया करो। हैव मर्सी ऑन अदर्स, दूसरों पर दया करो। डिग, डिग का मतलब होता है गड्ढा करना। डिग का मतलब क्या होता है? गड्ढा करना। इस्तेमाल देखिए, this ground is too hard to dig, यह जमीन खुदाई के लिए बहुत कठिन है। This ground is too hard to dig, यह जमीन खुदाई के लिए बहुत कठिन है। क्लियर है? चलिए, सडन, सडन का मतलब होता है अचानक। सडन का क्या मतलब होता है? अचानक। There was a sudden gust of wind, अचानक हवा का झोंका आया। There was a sudden gust of wind, अचानक हवा का झोंका आया। प्लेंटी, प्लेंटी का मतलब होता है बहुत सारा। प्लेंटी का मतलब क्या होता है? बहुत सारा। I have plenty of time to learn English, अंग्रेजी सीखने के लिए मेरे पास बहुत समय है। I have plenty of time to learn English, अंग्रेजी सीखने के लिए मेरे पास बहुत समय है। प्रेडिक्शन, प्रेडिक्शन का क्या मतलब होता है? प्रेडिक्शन का मतलब होता है भविष्यवाणी। प्रेडिक्शन का मतलब होता है भविष्यवाणी। इस्तेमाल देखिए, हिज प्रेडिक्शन वॉज राइट, उनकी भविष्यवाणी सही थी। हिज प्रेडिक्शन वॉज राइट, उनकी भविष्यवाणी सही थी। अडोरेबल यानी कि प्यारा। अडोरेबल यानी कि प्यारा। This toy is so adorable, यह खिलौना कितना प्यारा है। This toy is so adorable, यह खिलौना कितना प्यारा है। स्टेन, स्टेन का मतलब होता है धब्बा या दाग। स्टेन का क्या मतलब होता है? धब्बा, धब्बा या दाग। Do not stain this cloth, इस कपड़े पर धब्बा न लगाएं। Do not stain this cloth, इस कपड़े पर धब्बा न लगाएं। क्लियर है? ब्रेव, ब्रेव मतलब बहादुर। ब्रेव मतलब बहादुर। सोल्जर्स आर वेरी ब्रेव, सैनिक बहुत बहादुर होते हैं, तभी तो हमारी रक्षा कर पाते हैं, है ना। सोल्जर्स आर वेरी ब्रेव, सैनिक बहुत बहादुर होते हैं।
केपेबल, केपेबल का मतलब होता है सक्षम। केपेबल का क्या मतलब होता है? सक्षम। I am capable of doing all my works. मैं अपने सभी कार्यों को करने में सक्षम हूँ। I am capable of doing all my works. मैं अपने सभी कार्यों को करने में सक्षम हूँ। क्लियर है? चलिए बढ़े आगे। बर्डन यानी कि बोझ। बर्डन का मतलब क्या हो गया? बर्डन का मतलब हो गया बोझ। Don't take this much burden. इतना ज्यादा बोझ मत लो। Don't take this much burden. इतना ज्यादा बोझ मत लो। स्टम्बल यानी कि ठोकर। स्टम्बल मतलब ठोकर। Be careful, don't get stumble. सावधान रहें, ठोकर ना खाएं। Be careful, don't get stumble. सावधान रहें, ठोकर ना खाएं। पार्डन, पार्डन का मतलब दोहराना या क्षमा करें। दोहराएं या क्षमा करें। इस्तेमाल देखते हैं, ज़्यादा बेहतर समझ आएगा। Please pardon me, I didn't listen to what you said. कृपया क्षमा करें, मैंने आपकी बातों को नहीं सुना। Please pardon me, I didn't listen to what you said. कृपया क्षमा करें, मैंने आपकी बातों को नहीं सुना। क्लियर? चलिए बढ़े आगे। कंपनसेशन यानी कि मुआवजा। कंपनसेशन का मतलब क्या होता है? मुआवजा। The government gave compensation to all affected. सरकार ने सभी प्रभावितों को मुआवजा दिया। The government gave compensation to all affected. सरकार ने सभी प्रभावितों को मुआवजा दिया। अप्रॉक्सीमेट यानी कि लगभग या अनुमानित। अप्रॉक्सीमेट मतलब लगभग या अनुमानित। The metro's approximate time is six thirty. Metro का अनुमानित समय साढ़े छः बजे है। The metro's approximate time is six thirty. Metro का अनुमानित समय साढ़े छः बजे है। नाउ अ डेज यानी कि आजकल। नाउ अ डेज यानी कि आजकल। Nowadays I am not feeling well. आजकल मेरी तबीयत ठीक नहीं है। Nowadays I am not feeling well. आजकल मेरी तबीयत ठीक नहीं है। हाइड, हाइड का मतलब छिपाना। हाइड का क्या मतलब होता है? छिपाना। What are you hiding in your hand? आप अपने हाथ में क्या छिपा रहे हैं? What are you hiding in your hand? आप अपने हाथ में क्या छिपा रहे हैं?
बिटर। बिटर मतलब कड़वा। बिटर का क्या मतलब होता है? कड़वा। I had a bitter talk with him yesterday. मैंने कल उनके साथ कड़वी बात की थी या मेरी कल उनके साथ कड़वी बात हो गई थी। I had a bitter talk with him yesterday. Bother. Bother का मतलब परेशान करना या प्रभावित करना। बॉदर का मतलब परेशान करना या प्रभावित करना। इस्तेमाल देखिए। This situation bothers me a lot. यह स्थिति मुझे बहुत परेशान करती है। This situation bothers me a lot. यह स्थिति मुझे बहुत परेशान करती है। कंसल्ट। कंसल्ट का मतलब सलाह लेना या परामर्श लेना। कंसल्ट मतलब सलाह या परामर्श। इस्तेमाल देखिए। You should consult a doctor. आपको डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। You should consult a doctor. आपको डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। रेनोवेट यानी कि नवीकरण। रेनोवेट यानी कि नवीकरण। इस्तेमाल देखिए। I think you should renovate your house. मुझे लगता है कि आपको अपने घर का नवीनीकरण करना चाहिए। I think you should renovate your house. मुझे लगता है कि आपको अपने घर का नवीनीकरण करना चाहिए। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। वंडर यानी कि आश्चर्य। वंडर यानी कि आश्चर्य। I wonder how can you do that. मुझे आश्चर्य है कि आप ऐसा कैसे कर सकते हैं। I wonder how can you do that. मुझे आश्चर्य है कि आप ऐसा कैसे कर सकते हैं। लस्चर यानी कि चमक। लस्चर यानी कि चमक। Gold has its own lustre. सोने की अपनी प्राकृतिक चमक होती है। Gold has its own natural lustre. सोने की अपनी प्राकृतिक चमक होती है। अपेरेंट यानी कि स्पष्ट। अपेरेंट यानी कि स्पष्ट। You are an apparent example of success. आप सफलता के स्पष्ट उदाहरण हैं। You are an apparent example of success. आप सफलता के स्पष्ट उदाहरण हैं। टेंडेंसी यानी कि प्रवृत्ति। टेंडेंसी मतलब प्रवृत्ति। He has a tendency of giving up all the time. उसकी हर समय हार मानने की प्रवृत्ति होती है। He has a tendency of giving up all the time. उसकी हर समय हार मानने की प्रवृत्ति होती है।
बॉसी यानी कि शासक या ढोस जमाने वाला। बॉसी, इस एग्जाम्पल देखिए, She is a bossy wife. वह एक ढोस जमाने वाली पत्नी है जो अपने पति पे हुक्म चलाती है। She is a bossy wife. Transparent यानी कि पारदर्शक। ट्रांसपेरेंट यानी कि पारदर्शक। I like transparent people. मुझे पारदर्शी लोग पसंद हैं। I like transparent people. मुझे पारदर्शी लोग पसंद हैं। ह्यूमिलिएट यानी कि अपमानित। ह्यूमिलिएट यानी कि अपमानित। Don't humiliate your parents. अपने माता-पिता को अपमानित न करें। Don't humiliate your parents. अपने माता-पिता को अपमानित ना करें। डेस्टिनेशन यानी कि गंतव्य। डेस्टिनेशन यानी कि गंतव्य। Jammu is our favourite holiday destination. Jammu हमारा पसंदीदा अवकाश गंतव्य है। Jammu is our favourite holiday destination. Jammu हमारा पसंदीदा अवकाश गंतव्य है। डिस्क्रिमिनेट यानी कि भेदभाव। डिस्क्रिमिनेट मतलब भेदभाव। Don't discriminate among family members. परिवार के सदस्यों के बीच भेदभाव न करें। Don't discriminate among family members. परिवार के सदस्यों के बीच भेदभाव न करें। रिफ्यूज यानी कि इनकार करना। रिफ्यूज यानी कि इनकार करना। I refuse to buy this. मैं इसे खरीदने से इनकार करता हूँ। I refuse to buy this. मैं इसे खरीदने से इनकार करता हूँ। क्यूरियस यानी कि जिज्ञासु। क्यूरियस यानी कि जिज्ञासु। Why are you so curious? आप इतने उत्सुक क्यों हैं या आप इतने जिज्ञासु क्यों हैं? उत्सुक कौन होता है? जो जिज्ञासु होता है वही। तो आप या तो उत्सुक का इस्तेमाल कर लें या तो जिज्ञासु का इस्तेमाल कर लें, आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन उसका अंग्रेजी का अनुवाद यही रहेगा, Why are you so curious. Pretend यानी कि नाटक करना या दिखावा करना। प्रिटेंड यानी कि दिखावा करना। Don't pretend in front of me. मेरे सामने दिखावा मत करो। Don't pretend in front of me. मेरे सामने दिखावा मत करो। शार्प यानी कि तेज। शार्प यानी कि तेज। She has a sharp memory. उसकी याददाश्त तेज है। She has a sharp memory. उसकी याददाश्त तेज है।
एडवांटेज यानी कि लाभ। एडवांटेज का मतलब क्या होता है? लाभ। We have the advantage of premium seats. हमें प्रीमियम सीटों का लाभ है। We have the advantage of premium seats. हमें प्रीमियम सीटों का लाभ है। जेनरस यानी कि उदार। जेनरस मतलब उदार। I have a generous heart. मेरे पास एक उदार हृदय है। I have a generous heart. मेरे पास एक उदार हृदय है। रेक्टिफाई यानी कि सुधारना। रेक्टिफाई यानी कि सुधारना। प्लीज रेक्टिफाई योर वर्क. कृपया अपना काम सुधारें। प्लीज रेक्टिफाई योर वर्क. कृपया अपना काम सुधारें। रिटेलिएट यानी कि प्रतिकार करना। रिटेलिएट मतलब प्रतिकार करना। एग्जाम्पल देखिए। Please retaliate as soon as possible. कृपया जल्द से जल्द जवाबी कार्रवाई करें। प्रतिकार करना मतलब इन रिटर्न कुछ आंसर भेजना, मतलब उसका रिप्लाई करना। कृपया जल्द से जल्द जवाबी कार्रवाई करें। Please retaliate as soon as possible. Fragile यानी कि नाजुक। फ्रेजाइल यानी कि नाजुक। Don't be so fragile. इतने नाजुक मत बनो। Don't be so fragile. इतना नाजुक मत बनो। रोबस्ट यानी कि मजबूत। रॉबस्ट यानी कि मजबूत। He he has a robust mind. उसके पास तेज दिमाग है या उसके पास मजबूत दिमाग है। जो दिमाग मजबूत है वही तो तेज है। She has a robust mind. उसके पास एक मजबूत दिमाग है। अलाउ यानी कि अनुमति। अलाउ यानी कि अनुमति। Please allow us to come inside. कृपया हमें अंदर आने की अनुमति दें। Please allow us to come inside. कृपया हमें अंदर आने की अनुमति दें। ब्रूटल यानी कि क्रूर। ब्रूटल यानी कि क्रूर। People are becoming brutal these days. लोग इन दिनों क्रूर होते जा रहे हैं। People are becoming brutal these days. लोग इन दिनों क्रूर होते जा रहे हैं। नाइस यानी कि अच्छा। नाइस यानी कि अच्छा। नाइस टू मीट यू. आपसे मिलकर अच्छा लगा। नाइस टू मीट यू. आपसे मिलकर अच्छा लगा। डेवलप यानी कि विकसित करना। डेवलप यानी कि विकसित करना। Please develop a good attitude toward others. कृपया दूसरों के प्रति एक अच्छा दृष्टिकोण विकसित करें। Please develop a good attitude towards others. कृपया दूसरों के प्रति एक अच्छा दृष्टिकोण विकसित करें।
ओरिजिन यानी कि उद्गम या सूत्र। ओरिजिन का मतलब मूल, उद्गम या सूत्र। Gangotri is known as the origin of river Ganga. Gangotri को गंगा नदी के उद्गम के रूप में जाना जाता है। Gangotri is known as the origin of river Ganga. Gangotri को गंगा के उद्गम के रूप में जाना जाता है। ट्रेम्बल यानी कि घबराना, सिहरना, थरथराना या चौंकना। Tremble. I was trembled from inside by the accident. हादसे से मैं अंदर तक कांप गया। I was trembled from inside by the accident. हादसे से मैं अंदर तक कांप गया था। गूजबम्प्स यानी कि रोंगटे। गूजबम्प्स यानी कि रोंगटे। The movie was so scary that it gave me goosebumps. Film इतनी डरावनी थी कि इसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। The movie was so scary that it give me goosebumps. Film इतनी डरावनी थी कि इसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। ड्रेंच यानी कि भिगाना। ड्रेंच यानी कि भिगाना। I am totally drenched in rain. मैं बारिश में पूरी तरह भीग चुका हूँ। I am totally drenched in rain. मैं बारिश में पूरी तरह भीग चुका हूँ। टुवर्ड्स यानी की ओर या की तरफ। टुवर्ड्स मतलब की ओर या की तरफ। I am going towards the airport. मैं एयरपोर्ट की तरफ जा रहा हूँ। I am going towards the airport. मैं एयरपोर्ट की तरफ जा रहा हूँ। लिबरल यानी कि उदार। लिबरल यानी कि उदार। His thought is very liberal. उनका विचार बहुत उदार है। His thought is very liberal. उनका विचार बहुत उदार है। स्ट्रेंथ यानी कि मजबूत बनाना। स्ट्रेंथ यानी कि मजबूत बनाना। You should focus to strengthen your immunity. आपको अपनी प्रतिरक्षा को मजबूत करने पर ध्यान देना चाहिए। You should focus to strengthen your immunity. आपको अपनी प्रतिरक्षा को मजबूत करने पे ध्यान देना चाहिए। ऑफेंडेड यानी कि तंग करना। ऑफेंडेड यानी कि तंग करना। I get offended by his voice. मैं उसकी आवाज से तंग हो जाता हूँ। I get offended by his voice. मैं उसकी आवाज से तंग हो जाता हूँ। मर्सी यानी कि दया। मर्सी यानी कि दया।
Please have some mercy on animals. कृपया जानवरों पर कुछ दया करें। Please have some mercy on animals. कृपया जानवरों पर दया करें। समवेयर यानी कि कहीं या कहीं ना कहीं। समवेयर यानी कि कहीं या कहीं ना कहीं। You will find this medicine somewhere. यह दवा आपको कहीं ना कहीं मिल जाएगी। You will find this medicine somewhere. आपको यह दवा कहीं ना कहीं मिल जाएगी। इंटरफेयर यानी कि हस्तक्षेप। इंटरफेयर मतलब हस्तक्षेप। Don't interfere into others personal matters. दूसरों के निजी मामलों में हस्तक्षेप न करें। दूसरों के निजी मामलों में हस्तक्षेप न करें। Don't interfere into others personal matters. Worth यानी के लायक। वर्थ यानी के लायक। इस्तेमाल देखिए। You are not worth the love I give you. मैं आपको जो प्यार देता हूं आप उसके लायक नहीं हैं। You are not worth the love I give you. मैं आपको जो प्यार देता हूं आप उसके लायक नहीं हैं। इरिटेट यानी कि परेशान करना। इरिटेट यानी कि परेशान करना। Don't irritate me with your stupid ideas. अपने बेवकूफियत भरे विचारों से मुझे परेशान मत करो। Don't irritate me with your stupid ideas. अपने बेवकूफ वाले विचारों से मुझे परेशान मत करो। कुडोज यानी कि प्रशंसा। कुडोज यानी कि प्रशंसा। You should get kudos for your result. आपको अपने परिणाम के लिए प्रशंसा मिलनी चाहिए। You should get kudos for your result. आपको अपने परिणाम के लिए प्रशंसा मिलनी ही चाहिए। कन्फेस यानी कि कबूल करना। कन्फेस यानी कि कबूल करना। You should confess your mistake. आपको अपनी गलती कबूल करनी चाहिए। You should confess your mistake. आपको अपनी गलती कबूल करनी चाहिए। सफोकेशन यानी कि घुटन। सफोकेशन यानी कि घुटन। There was a suffocation in the room. कमरे में घुटन थी। There was suffocation in the room. कमरे में घुटन थी। वीक यानी कि कमजोर। वीक यानी कि कमजोर। Nowadays I am feeling weak. आजकल मैं कमजोर महसूस कर रहा हूँ। Nowadays I am feeling weak. आजकल मैं कमजोर महसूस कर रहा हूँ। अफेक्शन यानी कि स्नेह। अफेक्शन यानी कि स्नेह। Rahul feels affection for Riya. Rahul Riya के लिए स्नेह महसूस करता है। Rahul feels affection for Riya. Rahul Riya के लिए स्नेह महसूस करता है।
एलिगेंट यानी कि खूबसूरत, सुंदर या शिष्ट। एलिगेंट मतलब खूबसूरत, सुंदर या शिष्ट। Your dress is very elegant आपकी पोशाक बहुत ही सुंदर है। Your dress is very elegant आपकी पोशाक बहुत ही सुंदर है। डिसेंट यानी कि सभ्य, शिष्ट या प्रतिष्ठित। डिसेंट यानी कि सभ्य, शिष्ट या प्रतिष्ठित। Behave in a decent way सभ्य तरीके से व्यवहार करें। Behave in a decent way सभ्य तरीके से व्यवहार करें। अटेंटिव यानी कि सचेत, चौकस या ध्यान देना। अटेंटिव मतलब सचेत, चौकस या ध्यान देना। Be attentive when I am talking जब मैं बात कर रहा हूँ तो ध्यान देना। Be attentive when I am talking जब मैं बात कर रहा हूँ तो ध्यान देना। ग्रीडी यानी कि लालची। ग्रीडी यानी कि लालची। He is a very greedy man वह बहुत लालची आदमी है। He is a very greedy man वह एक बहुत लालची आदमी है। चेरिश यानी कि अच्छा लगना या संजोना। चेरिश यानी कि अच्छा लगना या संजोना। I want to cherish my tradition मैं अपनी परंपरा को संजोना चाहता हूँ। I want to cherish my tradition मैं अपनी परंपरा को संजोना चाहता हूँ। ऑब्सेशन यानी कि जुनून। ऑब्सेशन यानी कि जुनून। He has an obsession with new clothes उसे नए कपड़ों का जुनून है। वो हमेशा नए कपड़े ही खरीदते रहते हैं। ऐसे लोग होते हैं ना जो हमेशा शॉपिंग करते रहते हैं, तो उनको नए कपड़ों का ऑब्सेशन है। He has an obsession with new clothes उसे नए कपड़ों का जुनून है। रिवेंज यानी कि बदला। रिवेंज यानी कि बदला। I will take revenge for my insult मैं अपनी बेइज्जती का बदला लूंगा। I will take revenge for my insult मैं अपनी बेइज्जती का बदला लूंगा। सर्कमस्टांसेस यानी कि परिस्थिति। सर्कमस्टांसेस मतलब परिस्थिति। Circumstances are not in my favour परिस्थितियां मेरे पक्ष में नहीं है। Circumstances are not in my favour परिस्थितियां मेरे पक्ष में नहीं है। अपॉर्चुनिटी यानी कि अवसर। अपॉर्चुनिटी मतलब अवसर। Always take advantage of the opportunity हमेशा मौके का फायदा उठाएं। Always take the advantage of the opportunity हमेशा मौके का फायदा उठाएं।
लैंडलॉर्ड यानी कि मकान मालिक। लैंडलॉर्ड यानी कि मकान मालिक। I will have to pay the rent to my landlord. मुझे अपने मकान मालिक को किराए का भुगतान करना होगा। I will have to pay the rent to my landlord. मुझे अपने मकान मालिक को किराए का भुगतान करना होगा। ऑफेंडेड यानी कि अपमानित। ऑफेंडेड यानी कि अपमानित। She offended her parents in front of all her relatives. उसने अपने सभी रिश्तेदारों के सामने अपने माता पिता को अपमानित कर दिया। She offended her parents in front of all her relatives. Existing यानी कि मौजूदा। एग्जिस्टिंग यानी कि मौजूदा। The existing situation is critical. मौजूदा स्थिति गंभीर है। The existing situation is critical. मौजूदा स्थिति गंभीर है। माइल्ड यानी कि सौम्य या हल्का। माइल्ड यानी कि सौम्य या हल्का। The taste of the curry was mild. Curry का स्वाद हल्का था। The taste of the curry was mild. Curry का स्वाद हल्का था। स्प्लिट यानी कि विभाजित करना। स्प्लिट यानी कि विभाजित। Split the money equally into all. धन को सभी में समान रूप से विभाजित करें। Split the money equally into all. धन को सभी में समान रूप से विभाजित करें। पैम्पर यानी कि लाड़ प्यार। पैम्पर यानी कि लाड़ प्यार। Don't over pamper your child. अपने बच्चों को ज़्यादा लाड़ प्यार ना करें। Don't over pamper your child. अपने बच्चों को ज़्यादा लाड़ प्यार ना करें। ऑफेंस यानी कि अपमान। ऑफेंस यानी कि अपमान। I am sorry I meant no offence. मुझे क्षमा करें, मेरा मतलब अपमान करना नहीं था। I am sorry I meant no offence. मुझे क्षमा करें, मेरा मतलब अपमान करना नहीं था। बैबल यानी कि गपशप करना, गप्पे लड़ाना। Babble. Don't babble in between the class. कक्षा के बीच गपशप ना करें। Don't babble in between the class. कक्षा के बीच में गपशप ना करें। एडिकेट यानी कि पर्याप्त। एडिकेट यानी कि पर्याप्त। I have an adequate amount of food on my plate. मेरे प्लेट में पर्याप्त मात्रा में भोजन है। I have an adequate amount of food on my plate. मेरी प्लेट में पर्याप्त मात्रा में भोजन है। हेजिटेट यानी कि हिचकिचाना। हेजिटेट यानी कि हिचकिचाना। Don't hesitate while talking to strangers. अजनबियों से बात करते समय हिचकिचाएं नहीं। Don't hesitate while talking to strangers. अजनबियों से बात करते समय हिचकिचाएं नहीं।
आउटस्पोकन यानी कि मुखर या स्पष्टवादी। आउटस्पोकन यानी कि मुखर या स्पष्टवादी। Riya is the most outspoken among all the students. सभी छात्रों में रिया सबसे स्पष्टवादी है। Riya is the most outspoken among all the students. सभी छात्रों में रिया सबसे स्पष्टवादी है। कन्वेंशनल यानी कि परंपरागत। कन्वेंशनल यानी कि परंपरागत। This festival should be celebrated in a conventional way. इस त्यौहार को पारंपरिक तरीके से मनाना चाहिए। This festival should be celebrated in a conventional way. Reliable यानी कि विश्वसनीय या भरोसेमंद। रिलायबल यानी कि विश्वसनीय या भरोसेमंद। He is not at all reliable man. वह बिल्कुल भी विश्वसनीय आदमी नहीं है। He is not a reliable man. वह बिल्कुल भी विश्वसनीय आदमी नहीं है। इंडीड यानी कि सचमुच या वाकई। इंडीड यानी कि सचमुच या वाकई। Indeed you are very beautiful. वाकई तुम बहुत खूबसूरत हो। Indeed you are very beautiful. वाकई तुम बहुत खूबसूरत हो। स्टाउट यानी कि तगड़ा या ठोस। स्टाउट यानी कि तगड़ा या ठोस। चलिए एग्जाम्पल देखें। He put up a stout proof in the court. उसने अदालत में एक ठोस सबूत रखा। He put up a stout proof in the court. उन्होंने अदालत में एक ठोस सबूत रखा। क्लियर है? सो यस गाइज, ये थी आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। शब्द सारे के सारे ऐसे चुन करके लाई हूँ जो सुबह से शाम तक कभी ना कभी तो इस्तेमाल करते ही होंगे, और नहीं इस्तेमाल करते हैं तो जल्दी से इस्तेमाल करने लगिए क्योंकि शब्द हैं बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त वाले। सो कमेंट करके बताइए ऐसी ढेर सारी शब्दों की वीडियोज़ आपको और चाहिए या नहीं। और वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, जिन जिन को ये वीडियो आपको पहुंचानी है उन सब तक पहुंचा दीजिए और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। उसके साथ ही अगर आपने अभी तक हमारी स्पीक इंग्लिश इन 6.5 आवर्स यानी कि साढ़े छः घंटे में अंग्रेजी बोले कि जो फ्री spoken english की कोर्स है वो अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो किसका इंतजार कर रहे हैं? जल्दी से व्हाट्सअप करिए और इस कोर्स को अपने फ़ोन पे मंगाइए अभी के अभी। उसके साथ ही उसी कोर्स के ऊपर बेस्ड ई बुक की फ्री सैंपल भी आपको मिल सकती है। तो ये सारी चीज़ें कैसे होंगी व्हाट्सअप करिए, खुद पता कर लीजिए। इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course में, इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। तो भाई अब इंक्वायरी किस चीज़ की करनी है? इंक्वायरी इस चीज़ की करनी है कि अगली बैच कब शुरू हो रही है, कितने दिनों का कोर्स है, होमवर्क आपका आखिर कैसे चेक होता है, आपको क्लासेस कैसे मिलती हैं, नोट्स कैसे मिलते हैं, ई बुक्स मिलते हैं या नहीं मिलते हैं, ये सारी डिटेल्स आपको व्हाट्सएप पर बता दी जाएंगी। इसके साथ ही यह है बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स जो आपके ग्रामर के बेसिक्स के नींव को बड़ा ही अच्छे से क्लियर कर देता है और आपको कर देता है एडवांस ग्रामर के लिए बिल्कुल तैयार। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं।
ये है basic English grammar for kids. छोटे बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल तो होता नहीं, लेकिन अब ये चीज़ आसान है क्योंकि एक्सपर्ट्स द्वारा डिजाइंड ये कोर्स है जो बच्चों को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। इसमें बच्चे खेल खेल में इंग्लिश ग्रामर सीख जाते हैं, उन्हें पता भी नहीं चलता, उनकी पढ़ाई भी हो जाती है और वे ग्रामर में बिल्कुल उनको दिक्कत कभी भी नहीं आती। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और ये है favourite most English grammar and writing for school. क्यों है फेवरेट मोस्ट? क्योंकि इसमें कराया जाता है आपको ग्रामर स्कूल के लिए, साथ ही साथ राइटिंग आपके स्कूल के लिए। अब राइटिंग का मतलब letter writing, essay writing, email writing, advertisement writing, message writing, notice writing and what not. आप स्कूल में पढ़ते हैं, किसी भी क्लास में पढ़ते हो या आपके बच्चे स्कूल जाते हो या किसी भी क्लास में पढ़ते हो, ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और ये है favourite most premium competitive English course. आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है तो प्रीमियम कॉम्पिटेटिव इंग्लिश कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। जैसा कि नाम से पता चल रहा है, कोर्स बिल्कुल होने वाला है प्रीमियम, जिसमें कराया जाएगा आपका पूरा का पूरा सिलेबस इंग्लिश का कंप्लीट, चाहे वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो, चाहे वो वोकेबुलरी हो, चाहे वो एडवांस लेवल वोकेबुलरी हो, चाहे वो ग्रामर हो या एडवांस लेवल ग्रामर हो, चाहे वो क्वेश्चंस हो या एडवांस लेवल के क्वेश्चन हो, ये सारी चीज़ें इसमें कराई जाएंगी। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखें, कोर्स का नाम लिख करके ज़रूर भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएँ। जानकारी मिलने में लगभग बारह से अड़तालीस घंटों का वक्त लग जाता है, तो अगर वक्त लग रहा है तो कृपया प्रतीक्षा करें। अगर आपने मैसेज कर दिया है तो रिप्लाई आपको मिलेगा, इसके लिए आप निश्चिंत रहें। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.